हेलो व्यूअर्स, कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद करती हूँ सभी लोग अच्छे से होंगे। तो आज फिर से लेके आई हूँ कुछ ऐसे टिप्स एंड ट्रिक्स जो आपको बहुत ही ज्यादा पसंद आने वाले हैं। तो आज का वीडियो अगर आपको पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो चलिए ज्यादा बातें ना करते हुए आज का ये यूजफुल वीडियो हम शुरू करते हैं। अब पहले टिप में देखिए, मैंने यहाँ पर जूते लिए हैं, चप्पल लिए हैं, कुछ भी आप ले सकते हो। जब हम नए नए लेके आते हैं तो देखने में बहुत सुंदर लगते हैं, साथ ही धीरे धीरे इनकी चमक कम होने लगती है, क्योंकि जो डब्बा हम लेके आते हैं इसके साथ उसको तो हम फेंक देते हैं, खाली ऐसे ही जो भी हमारी चप्पल हैं उन्हें रख देते हैं। तो इसे ऐसे ही रखने से अच्छा है कि आप कोई भी पुराने सॉक्स ले लीजिए, हमारे घर पे रहते ही हैं, और उनको इस तरह से आपको इसको कवर कर देना है। देखिए कुछ चीजें ऐसी होती हैं हम डेली तो यूज नहीं करते हैं ना, कभी-कभी ही पहनते हैं, कहीं बाहर जाते हैं, किसी फंक्शन वगैरह में जाते हैं, तो उस टाइप के अगर आपके जो जूते हैं या चप्पल हैं तो उनको इस तरह से अगर आप रखेंगे ना, तो एक तो इसमें कोई भी फफूंदी आपने देखा होगा हल्की हल्की सी आ जाती है जूतों चप्पलों में, वो भी नहीं आएगी। साथ ही कोई भी धूल वगैरह हो वो भी इसमें नहीं लग पाएगा। तो इसको मैं अच्छे से कवर कर देती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, इसको इस तरह से मैंने कवर कर दिया है। जो हमारे पुराने सॉक्स होते हैं हम उनका भी यूज नहीं करते, फेंक ही देते हैं, तो उनका भी हमने यूज कर लिया। साथ ही हमारे जो जूते हैं, चप्पल हैं, तो वो भी अच्छे से कवर हो गए, कोई धूल वगैरह भी नहीं आएगी और कोई फफूंद वगैरह भी इस पे नहीं लगेगी। उम्मीद करती हूँ आज का ये टिप आपको पसंद आया होगा। कई बार इस तरह से पानी की बोतल हम लेके आते हैं और उसे यूज करने के बाद फेंक देते हैं, तो इसका एक और बढ़िया सा यूज मैं बता रही हूँ किस तरह से आप इसको यूज कर सकते हो। अब देखिए, इसका मैंने ढक्कन लिया है ना, इसको इस तरह से हमें थोड़ा थोड़ा करके इसमें छेद बना देना है। ये देखिए, तो कोई पिन वगैरह गर्म कर लीजिएगा, उससे इस तरह से आपको छोटे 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 छेद इसमें बना देने हैं। कैसे यूज करेंगे चलिए दिखाती हूँ। यहाँ पर मैंने इस बोतल के अंदर क्या हुआ ना, फिनाइल भर के रख ली है, मतलब पानी भरा उसमें थोड़ा सा फिनाइल डाल दिया है और इस तरह से मैं क्या करूंगी, इसको छिड़क दूंगी। मेरी तरह ना कई सारे ऐसे लोग होते हैं जब जो पोछा लगाते हैं, खासकर जब हम बैठकर हाथ से पोछा लगाते हैं तो फिनाइल डालते हैं पानी में, ठीक है, मक्खी मच्छर भगाने के लिए, लेकिन उसकी ना जो स्मेल होती है वो हमारे हाथों में आ जाती है। तो उससे बचने के लिए बहुत ही बढ़िया है, आप अच्छे से पहले अपने पोछा पानी से सादा गीला कर लीजिए और इस तरह से फिनाइल को क्या कीजिए ना, छिड़क दीजिए और इसके बाद गीले पोछे से पोंछ दीजिए। या फिर ना जिन लोगों के घर पे बहुत सारे मक्खी मच्छर आते हैं, ठीक, पोछा हम लगा लेते हैं फिर भी आते हैं, ठीक है, तो आप क्या कीजिए, इस तरह से फिनाइल का घोल बनाकर इसी तरह के बॉटल में रख लीजिए। पोछा लगाने के बाद हल्का हल्का सा छिड़क देंगे ना, तो आप देखेंगे मक्खी जो है बहुत सारी आती है आपके घर पे, वो कम आएंगी। साथ ही ना आप इसका छिड़काव करने के लिए भी यूज कर सकते हैं, जैसे पेड़ पौधों पर आपने देखा होगा कीड़े वगैरह लगते हैं, तो इसमें दवाई वगैरह मिलाकर आप इस तरह से छिड़काव भी कर सकते हैं। साथ ही पौधों को पानी लगाने के भी काम में आप इसको ले सकते हैं। तो आप किस तरह से इसको यूज करने वाले हो कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो चलिए देखते हैं अब अपना अगला टिप।
कई बार हमारे दरवाजे या कहीं दीवार वगैरह में इस तरह से ना होल रह जाते हैं। देखने में देखिए कितना गंदा लग रहा है, बहुत एकदम खड्डा खड्डा सा लगता है, अच्छा नहीं लगता है। पूरी दरवाजा देखिए सही है, लेकिन यहाँ पर ये छोटा सा होल है। अब हम इसमें कोई व्हाइट चीज भरते हैं, जैसे सीमेंट वगैरह अगर हम चाहें भर दें, लेकिन वो दिखेगा बहुत। तो आप क्या कीजिए, इसी कलर का आपको क्रेयॉन्स लेना है, ठीक है, और उसको इस तरह इसके अंदर भर देना है। ये देखिए मैंने इसके अंदर भर गया, ये हमारा गड्ढा भी भर गया और देखने में भी इतना ज्यादा बुरा नहीं लग रहा है क्योंकि इसी कलर का हमने क्रेयॉन्स लिया है। इसी तरह से आप दीवार पे जो गड्ढे वगैरह रह जाते हैं ना, उनमें भी ये ट्रिक आजमा सकते हो। तो ये ट्रिक ना बहुत ही बढ़िया है, एक बार से जरूर ट्राई कीजिएगा। अगले टिप में देखिए मैंने यहाँ पर क्या किया है ना, शिमला मिर्ची ली है। शिमला मिर्ची काटने का एक बहुत ही बढ़िया तरीका मैं आपको बताऊंगी। अक्सर हम लोग जब शिमला मिर्ची काटते हैं तो इसके बीज भी साथ में कटते हैं, इसके बाद हमें इसके बीज को निकालना पड़ता है, या कई सारी ऐसी चीजें होती हैं जिसमें हम बीज का इस्तेमाल नहीं करते हैं। तो ये वाली जो ट्रिक है ना, इससे आपकी जो एक्स्ट्रा मेहनत है ना वो बच जाएगी। ये देखिए यहाँ पर इसके चार खाने बने हुए हैं, आप देख सकते हैं। तो हमें क्या करना है, सीधा सीधा इसको इसी तरह से कट करना है। ये देखिए इस तरह से मैंने यहाँ पर कट कर दिया और इस साइड भी यहीं से मैं कट करूंगी। इसे आप देखेंगे ना बीज बिल्कुल अलग निकल जाएंगे और आपकी शिमला मिर्ची जो है ना बिल्कुल अलग निकल जाएगी। जैसे चाउमीन वगैरह हम बनाते हैं तो बीज तो देखिए अच्छे नहीं लगते हैं उसमें डालते हुए, या पास्ता वगैरह है, कई सारी ऐसी चीजें होती हैं, तो उनमें इस तरह से आप कट कीजिए। ये देखिए अब मैं क्या करूंगी, इसको इस तरह से फैला दूंगी। ये देखिए मैंने फैला दिया। अब आप देख सकते हैं बीज बीज जो है ना वो बिल्कुल बीच में है और हमारी जो शिमला मिर्ची है ना साइड से ये निकल गई है। अब मैं क्या करूंगी, चाकू लूंगी, चाकू से इसको इस तरह से कट कर दूंगी। ये देखिए तो आप देख सकते हैं बीज बिल्कुल आराम से हमारे निकल गए हैं। इसको मैं हटा देती हूँ और ये जो शिमला मिर्ची है इसको आप काट कर यूज कर सकते हैं और ये जो बीज है इसको फेंक दीजिए। अब चाहे आपको चाउमीन में डालना हो या फिर कोई पास्ता वगैरह बनाना हो, किसी भी चीज में डालना हो, इस ट्रिक से एक बार शिमला मिर्ची को काट कर जरूर देखिएगा, आपको बेहद ही पसंद आएगी। और पसंद आए तो एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए देखते हैं अपना अगला टिप। अब यहाँ पर क्या है, मैंने ना एक बॉटल ली है। बॉटल को हमें कट कर लेना है, कोई भी बॉटल ले सकते हो। यहाँ से देखिए मैंने इसको कट कर लिया है। ये टिप बहुत ही ज्यादा यूजफुल है, खासकर जो लोग नए नए खाना बनाना सीखना चाह रहे हैं या फिर कई लोगों को ना डर लगता है खाना बनाते हुए, तो उनके लिए तो बहुत ही बढ़िया है। देखिए मैं इसको ना कट कर लेती हूँ। तो ये देखिए मैंने इसको ना कट कर लिया है और अब मैं क्या करूंगी ना, थोड़ा सा प्रेस पे इसको इस तरह से लगा दूंगी, जिससे ना एकदम एक बराबर हो जाएगा, जिससे हमारा हाथ कटने का डर नहीं रहेगा। तो ये देखिए प्रेस को मैंने अच्छे से गर्म कर लिया है। थोड़ा सा आप करेंगे ना तो इतने में ही ये अच्छे से सही हो जाएगा। अब इस बॉटल के अंदर आप अपना चमचा, करछी, ठीक है, कोई भी बड़ा चम्मच, कुछ भी आप डाल सकते हो, ठीक है, जो भी आपको पकाना हो, जैसे कोई सब्जी वगैरह पकानी हो तो करछी वगैरह डाल लीजिए, कोई दाल वगैरह पकानी हो तो आप इसके अंदर चमचा वगैरह डाल सकते हो।
ये देखिए आप लोग, कुछ इस तरह से ये पड़कर तैयार हो जाएगा। चलिए मैं इसको ना यूज करके दिखाती हूँ आपको। कई बार घर में हम ऐसी चीजें बनाते हैं जो ना तेल को बहुत ही ज्यादा फेंकता है, जैसे कि फ्रेंच फ्राई हुआ, पनीर हुआ, ठीक है। जब हम इसको तलने के लिए बैठते हैं तब आपने देखा होगा कि ना इतना ज्यादा इसके जो छींटे हैं ना उड़ते हैं, इससे कभी-कभी ना हाथ भी हमारा जल जाता है। तो इस तरह की कोई भी चीज जो कि तेल को बहुत ही ज्यादा फेंकती है, जिससे हमारे हाथ जलने का डर होता है, उसके लिए आप ना इस ट्रिक का यूज कर सकते हो। खासकर जो लोग नया-नया खाना बनाना सीखते हैं ना, तो उनके लिए तो बहुत ही ज्यादा दिक्कत होती है, उन्हें बहुत ज्यादा डर लगता है कि उनका हाथ ना जल जाए, ठीक है। तो आप इस ट्रिक का यूज कीजिए, आप देखेंगे आपके हाथ पे बिल्कुल भी तेल के छींटे नहीं आने वाले हैं। आप बेफिक्र होके चाहे आप पनीर भूनिए, फ्रेंच फ्राई बनाइए, पूड़ियाँ बनाइए, कचौड़ियाँ बनाइए, आप देखोगे कि तेल का एक भी छींटा आपके हाथ पे नहीं आएगा। और बार-बार हम खाना बनाते हुए पीछे को भागते हैं ना, तो वो प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। ये देखिए अच्छे से हमारा हाथ पूरा का पूरा यहाँ पे कवर हुआ है और जो तेल के छींटे हैं एक दो आए हैं वो बॉटल के ऊपर ही है। और कई बार होता है ना, गर्मा गर्म चीज हम निकालते हैं, भाप सीधे हमारे हाथ पे आके लगती है गर्मा गर्म, तो ठीक है। तो आप इस ट्रिक का यूज जरूर कीजिए, सच में बहुत ही बढ़िया है, ठीक है। जिनके बच्चे नया नया खाना बनाना सीख रहे हैं उनके लिए तो आप जरूर से बना के रख लीजिए। ये देखिए मैंने यहाँ पे फ्रेंच फ्राई बना लिया है, आप देख सकते हो बिल्कुल अच्छे से बन गया है और हाथ के जलने का कोई भी डर नहीं। तो कैसी लगी ये ट्रिक कमेंट करके जरूर बताइएगा, पसंद आई हो तो शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आज के सारे टिप्स एंड tricks आपको बहुत पसंद आए होंगे, इसी उम्मीद के साथ आज की वीडियो का यहीं पे एंड करती हूँ। फिर से मिलेंगे ऐसी और यूजफुल वीडियो के साथ। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।